Hello and नमस्कार एवरीवन। सबसे ज़्यादा पेशेंट की जो क्वेरीज होती हैं कि हमें किस तरीके का Psoriasis है, क्योंकि उनके diagnosis ही क्लियर नहीं होते। पहले तो Psoriasis के diagnosis मिलेंगे आपको fungal infection, या आपको tinea मिल सकता है, या आपको seborrheic dermatitis के नाम से भी Psoriasis को डायग्नोस करा जा सकता है। तो आपको पहले तो पहचानने की ज़रूरत है कि Psoriasis कैसे आप डायग्नोस करेंगे या पहचानेंगे, और इन जो भी आपको मिसगाइड किया जाता है, ट्रीटमेंट्स दिए जाते हैं, उनसे आप कैसे बचेंगे। और सबसे बड़ा जो हमें Psoriasis देखने को मिलता है वो प्लेक एंड Guttate देखने को मिलता है। साथ ही साथ पाल्मोप्लांटर एक Psoriasis के बारे में हम बात करेंगे जो पेशेंट में पाया जाता है, वो आपको सिर्फ पाम्स यानी हथेलियों पे होगा या पैरों के सोल्स पे होगा और कोई एरिया आपका इफेक्ट नहीं होता। यहाँ पर आपको ब्लैक स्किन नज़र आती हुई दिखेगी, फ्लेकिंग होती हुई दिखेगी, स्किन झड़ती हुई नज़र आएगी, आपको कट्स दिखेंगे, आपको पेन होगा और आपकी जो फिंगर्स हैं वो रेड रेड आपको मिलेंगी। तो ये जो एरिया है पाम्स का यानी हथेलियों का और सोल्स का, जो पैरों के नीचे जिसे हम तलवे बोलते हैं, उन्हीं में ये Psoriasis पाया जाता है। तो अगर ये एरियाज़ आपके इफेक्टेड हैं तो आप आइडिया लगा सकते हैं कि आपको palmoplantar psoriasis हो रहा है। ज़रूरी नहीं आपको बायोप्सी करानी पड़े, अगर आप बायोप्सी कराते हैं तो भी बहुत अच्छी बात है, लेकिन ये एरियाज़ अगर अफेक्टेड हो रहे हैं तो आपको palmoplantar psoriasis है। अब इससे बचना कैसे है या इसको ठीक कैसे करना है? सबसे पहले आपको पानी में अगर आप एक्सेसिव काम कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा काम कर रहे हैं, तो उसको अवॉइड करना है। बहुत ज़्यादा आप पानी यूज़ नहीं कर सकते, नॉर्मल जो रूटीन वर्क है उसके लिए आप यूज़ करिए। बहुत एक्स्ट्रा जो पानी में आप बार बार हाथ धो रहे हैं या बार बार आपका पानी में हाथ या पैर गीला रह जा रहा है, उसको आपको अवॉइड करना है। नेक्स्ट, आपको अपने हाथों को और पैरों को मॉइस्चराइज करते रहना है। आप उसको ड्राई नहीं छोड़ सकते क्योंकि कट्स हैं, पेन होता है, नेल में भी Psoriasis आ जाता है, तो आपको उनको मॉइस्चराइज करते रहना है। आप कोई भी मॉइस्चराइज़र जो आपको सूट करता है या बेबी प्रोडक्ट्स आप यूज़ कर सकते हैं, आप उसको ड्राई नहीं छोड़ेंगे। नेक्स्ट, आपको डाइट में कंट्रोल करने की ज़रूरत है। आप नॉनवेज नहीं खा सकते, आप अल्कोहल नहीं ले सकते, आप बहुत स्पाइसी खाना नहीं खा सकते और आप बाहर का खाना छोड़ेंगे। तो ये कुछ प्रिकॉशंस हैं जिनको फॉलो करके आप अपने palmoplantar psoriasis से थोड़ा रिलीफ पा सकते हैं। और अगर आपको palmoplantar psoriasis है या किसी भी तरह का Psoriasis है तो आप नीचे दिए गए नंबर पे मेरी डॉक्टर्स की टीम से बात करो, कंसल्ट करिए और इसको जड़ से ठीक करिए। साथ ही साथ पेशेंट की हम फ़ोटोज़ देखेंगे कि उनका पहले कैसे था palmoplantar psoriasis और अभी ट्रीटमेंट लेके अप्रॉक्सीमेटली थ्री फोर मंथ्स ट्रीटमेंट लेके वो ठीक हो चुके हैं, तो उससे आपको कॉन्फिडेंस मिलेगा कि किसी भी तरह का Psoriasis हम ठीक कर सकते हैं। तो आप नीचे दिए गए नंबर पे कंसल्ट करिए, अपनी फ़ोटोज़ भेजिए और अपने Psoriasis को जड़ से ख़त्म करें। So thank you and take care.